दियर स्टुडेंट्स आई एम तन्मा कुमार कुले और यू आर वाचिंग मैं चैनल होट लाइफ आज मैं आप लोगों के साथ मैं गोर्ड काल्टिविशन के बारे में कुछ डिसकस करेंगे पहले आज चार गोर्ड क्रॉप्स को मैं सेलेक किया हूँ एक है पॉइंटेट ग जिसको कुना बोलता है और राइट साइड लोकी अलग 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 नाम जाता है और बीज में है स्पोंज गोट जिसका दोल केहीं नयनुवा अलग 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 नाम से जाना जाता है अगार यह चारोगало से different question आता है तो mostly पूछते है what is their chromosome number देखिए interesting खिली क्या है जितना purple है bitter god है और butter god है their x is equal to 11 and so 2n is equal to 2x so it is their diploid chromosome number is 22 but Denua के case में ये diploid chromosome number है 26 which vegetables छोड़के most of the cucurbis seeds से propagated होता है और इसका seed rate होता है 3-6 kg के बीज में hectare puti point in code के case में ये seed produce करते हैं but वो जो seed से जब पौधा निकलता है वो 50-50% male और female होता है और वो पौधा जब लगा देंगे उसको footing होने तक इसको समाई लग जाए तीन साथ है for that reason pointed code कभी seed से commercially propagation नहीं करते है generally stem cutting और root sucker से इसका commercial propagation होता है जिसका seed material जो rate होता है दो हज़र से धाई हज़र पीस प्रती हेक्टर नाव ये वाए देख रहे है root sucker और डाए देख रहे है आपको stem cutting ये initial stage में male female को पता करना बहुत मुस्कील होता है जो trader malpractice करते है वो ज्यादा male का part दे देते है वो बाद में जाके commercially production में दिक्कत होता है but genuine supplier क्या करते है एक certain percentage of male रखके उसको sell करते है remember for pointed good at least 10 is to 1 ratio में female और male का अनुपात रहना चाहिए better fruit set के लिए अभी आते है इसका growing season क्या है इसका mostly ruby and curry दोनों season में होता है जब ruby के case में होता है कोई भी cucumber bits February और January में sowing होता है और curry में June जुलाई में sowing होता है but pointed good के case में जब मैं upland में इसका खेती करेंगे तब August to October में लगा देते है और ये सुरुबाद भी छोटा growth होके next winter में dwarf होके रहते है then after winter is over during the month of February ये rapid grow करते है और March onward footing देते है generally जहां रिवार के किनारे में pointed good उगता है और हाँ इसको annual crop के तरह cultivate किया जाता है इसको आगश्ट के पहले में जितना yield होता है उतना लेके फिर ओ एरिया सम्मार्ज हो जाता है बट जहां आब लैंड होता है ये perennial crop के तरह cultivate होता है हर साल winter में एक crop dormancy में चला जाता है and after that जब एगें समार आता है इसमें profuse fruiting होता है बहुत सरा varieties है cucurbits में आप यहां bottle good की case में देख सकते है जो कासी रंगा, कासी कुंडॉल, कासी कीती बहुत सरा variety है similarly pointed goat के case में इंडिया का गॉब्मेंट सेक्टर में एवेलेवल है objective question की जो लोग तैयारी कर रहे remember सर्णो रेका सर्णो अलोग की यह दो पॉइंटेड बूर्गा वहराइटी है यह बहुत जादा question में पूछा जाता है यह दो वहराइटी ICR Research Complex for Eastern Region का जो Regional Center है राची में वही से डेवलप हुआ यह दो राइट साइड में आप देख सकते हैं सर्णो अलोग की कफ रूट से और राजेंद एग्रिकल्चर यूनिवर्सिटी जे आर्पी सी यू जो बिहार में है आई आई भीयार से तीन भेराइटी डेवलप हुआ कासी अमुल्लो कासी सुफ्वाल कासी अलोंका बीटर गोड की केस में कासी उर्भोसी बहुत अच्छा है यह चोड केस पॉंज गोड में भहुस सारा भेराइटी डेवलप हुआ कासी रक्सिता कासी श्रेया काशी दिब्ग और को लिए नाम से एक नवागा वेराइटी जो अच्छा आइ इसका इक्षा अच्छा भराइट्य आई आह-ई- फैटर क्सोमिक अभेचल शिपेक अभी रिशैनली 2020 के में एक अच्छा वाराइटी है पंजाब नीखर जो स्पॉंजगोड का वाराइटी है क्योंकि most of the cucurbits they are climber summer creeper so climber है they generally go on power system और trellis system और उसमें क्या होता है yield भी ज्यादा अच्छा होता है crop hanging होता है यार मिलता है and it gives good yield अभी बावर सिस्टेम में लगाने के बाद अब जब क्यों कर्विशन फ्लावर रहता है यहां पॉलिशन जरूरी है क्योंकि इसमें दो कॉंडिशन होता है एक में मेल फिमल अलग-अलग जगा में मेल फिमल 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 के बज़ए से इसने आपको cross pollination जरूरी है mostly insects इसका pollination करते हैं that is endomophily जितना bright colored cucurbits है mostly cucurbits का जो flower color है yellow वो आपको honeybee से pollinated होता है but some cucurbits are white in color and they open during the night time हैं तो उसमें night time visitor कुछ insect आता है so depends on timing of flowering क्यों गर्विज में pollination होता है सफेद वहला जो flower में होता है many time high temperature और suitable ecological condition नहीं होने के बज़ाए से natural pollination कम होता है उसमें yield कम होता है इसमें सबसे बड़ा prominent होता है पड़बल में पॉइंट गुट में तो इन डाट केसे फार्मा डेवलाप सम हैंड pollination technique it is very simple male flower को उपर से रिमूब करके उसका अंथर female plant का जो stigma होता है उससे में touch कर देते हैं नाव हम लोग देखेंगे किस तरह फ्लावार होता है जो बाएं आप इस तरह नीचे एक आचा चोटा पडबल जैसे देखते एक फ्लावर है नीचे यह है मेल फ्लावर Similarly, आपको बोटोलगोर में फीमेल फ्लावर मेल फ्लावर होता है. लेकिन रिमेंबर वन तिंग पोटोलगोर केमें मेल फ्लावर में फ्लावर फिमेल फ्लावर और डिफारांडर होका, but same plants के अंदर ही होता है, благодарow में flowering होता है वीटार गोट में भी देखी ऊपर में है female flower नीचे male flower और इसका flowering time है early morning so early morning होने के बज़ए से bright color होता है और उसमें बाद honey भी attract होते है non-natural pollination होता है similarly sponge goat इसका early morning में flowering होता है और female flower and male flower आप यहां देख रहा है remember one thing the luffa cylindrical that is scientific name जो आपको sponge goat का होता है sponge goat सूबे flowering होता है और जब रिजगोड there is one species that is luffa aquitungla similar crop है फ्रसा देखने में अलग है बट इसका flowering time evening में है so although they both are luffa they never cross together इसके बाद एक important information क्यूकर्विट से पूछा जाते हैं that is metazenia metazenia क्या है effect of fallen on fruits and other food character अब लोग कभी कभी देखेंगे क्यूकंबर्स खीड़ा जो खाते हैं bitter in taste कभी कभी रीजगोड भी बीटर हो जाते है actually क्या होता है when there is a source of pollen is bitter तो pollen क्या करते है जो female fruits का character में effect कर देते हैं इसी को metazenia बोलते है metazenia क्यूकर्ट में होता है और सबसे ज्यादा इसका effective example है जो खजूर होता है उसमें ज्यादा ट्रेडिशनिल यूज होते हैं आ रहा है क्यूकर्विट्स में most important aspect है maturity indices most of the cucurbits immature stage में करते हैं except watermelon mask melon जो ripe stage में खाते हैं other cucurbits immature stage में vegetables के रूप से खाते हैं now immature or maturity cases जाज करेंगे most of the cases अब को देखना होगा जो flower remnant चैसे pointed code के case में नीचे बाला जो flower remnant ये dry हो जाना चाहिए और साथ में spindle shape एक proper shape आएगा और important aspect से pointed good का इसका seed maturity tough हो जाता है तो बहुत ज़्यदा tough seed भी लोग पसंद नहीं करते हैं वो भी ध्यादने ना चाहिए बटूल गोट के case में nail test करते हैं नाखून अगर आराम से fruit में anti करते हैं नेल अगर anti कर जाते हैं देन इस बेरी soft and is for suitable for consumption और इसके maturity में क्या होता है जो fruit surface में छोटा-छोटा-छोटा hairy growth होता हो fall कर जाते हैं और tough हो जाते हैं not suitable for consumption और sponge code की case में सदेन एक light color change होता है दो dark color से light color आ जाते हैं और bitter good की case में जो इसका उपर में सब्सक्राइब करते हैं अगर अच्छा लाइंग लगेगे तो जरूर एक लाइक कर दीजिए कॉमेंट कर दीजिए और इंतेजर करते रहें मेरा next video जो other aspects जो इसमें छुट गया वो में details आप लोगे साथ सामने लाएंगे थैंक यू बेरी मच्छ